आत्मा के प्रूफ्स पे हमने चर्चा कर लिया था। आज इसके आगे की चर्चा हम करेंगे। ये हमने कुछ तैयार थे जिसको कि हमने यहाँ तक हमने चर्चा किया था। स्वांश विभिन्नांश रूपे हैया विस्तार अनंत वैकुंठ ब्रह्मांडे करेण विहार। स्वांश विस्तार चतुर्व्यूह अवतार गण विभिन्नांश जीवतार शक्ति ते करण। इस तरह से इसमें ये बताया गया है। <clears throat> तो ये ये मैंने, हमने ये चर्चा भी किया था कि किस तरह से जीव एक छोटे से बच्चे में भी रहता है, फिर धीरे धीरे ये बड़ा होता है, फिर जवान होता है और बुढ़ापा उसका आता है। तो this much we had discussed. तो इसको कहते हैं देहांतर की एक्सटर्नल इंटरनल रीइंकार्नेशन। जब कोई दूसरा शरीर आ जाता है तो उसको कहते हैं एक्सटर्नल रीइंकार्नेशन, और जब वही शरीर में शरीर बदलता रहता है तो इसको कहते हैं इंटरनल रीइंकार्नेशन। तो शरीर बदलता रहता है पर वो व्यक्ति नहीं बदलता है। अब सोक्रेटिस जो है वो ये कहते हैं यदि मुझ-, मुझे पकड़ सकते हो तो पकड़ लो, मतलब मैं तो आत्मा हूँ। ठीक है। कार्ल जंग ये कहते हैं मुझे विश्वास है कि मानव का कुछ अंश से आत्मा कहते हैं वह इस भौतिक जगत, देश, काल और प्रभाव से परे है। तो ये जो आत्मा है ये अपरिवर्तनीय है, अविनाशी है, अचिंत्य है, अदृश्य है और सनातन है, ऐसा Bhagvad Gita में बताया जाता है। मतलब इसको कोई काट नहीं सकता, इसको कोई तोड़ नहीं सकता। न त्वेवाहं जातु नासम न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम। अब इसके बाद फिर ये बता रहे हैं कि भगवान की दो प्रकार की शक्तियां होती हैं, एक तो परा प्रकृति और दूसरी अपरा प्रकृति। परा प्रकृति में सच्चित आनंद की चीजें आती हैं। सच्चित आनंद का मतलब सत मतलब इटर्नल, चित मतलब नॉलेजेबल और आनंद मतलब ब्लिस। और अपरा प्रकृति, ये दो प्रकार की भगवान की शक्तियां हैं। इसमें अपरा प्रकृति में भूमि, जल, वायु, अग्नि, आकाश, मन, बुद्धि और अहंकार, अष्ट आठ चीजें ये अपरा प्रकृति में होती हैं और परा प्रकृति में सच्चित आनंद। अब यहां पर हमारे शरीर की संरचना बता रहे हैं, ये आप ध्यान से देखिए। ये जो बाहर का शरीर है ये स्थूल शरीर है, ये सफेद वाला जो लाइन है ये बाहर का शरीर है जो कि पंचभूत से बना होता है। इसके अंदर एक सूक्ष्म शरीर होता है। जो बाहर का शरीर है ये भूमि, जल, वायु, अग्नि, आकाश, इसका बना होता है।
और जो अंदर शरीर होता है वो मन, बुद्धि और अहंकार का बना होता है। मन, बुद्धि, अहंकार, मन और बुद्धि में अंतर क्या है? मन क्या करता है? मन संकल्प और विकल्प देता है, मतलब ऑप्शंस देता है, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। बुद्धि विवेक है, बुद्धि ये कहती है कौन सा सही कौन सा गलत है, सेलेक्ट कौन सा करना है। और अहंकार जो है वो क्या करता है? अहंकार इस निर्णय से जो सेटिस्फाई होने वाला होने वाली चीज है वो है अहंकार। कोई जीत जाता है तो उसको अनुभव होता है कि मैं महान हूं। और आत्मा जो है अंदर जो ये येलो कलर से है, ये सच्चित आनंद की बनी हुई। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि हमारे शरीर में क्या है, तो तीन चीजें हैं, एक तो स्थूल शरीर, दूसरा सूक्ष्म शरीर और तीसरा आत्मा। सूक्ष्म शरीर मन बुद्धि अहंकार का बना होता है। तो जब कोई व्यक्ति भूत बन जाता है या फिर आत्महत्या कर लेता है, तो वो व्यक्ति इसी सूक्ष्म शरीर के साथ आत्मा तो रहती है, पर ये बाहर का शरीर नहीं रहता है। इसी को भूत कहते हैं। सूक्ष्म शरीर प्लस आत्मा, इसको भूत कहते हैं। मन बुद्धि अहंकार तो होता है, पर वो किसी को पजेस करता है। स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर और आत्मा, इस तरह से बता रहे हैं, कोर्ट से तुलना कर रहे हैं। ये श्लोक मेरे पीछे पीछे आप बोलिएगा। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि। तो ये मनुष्य जो शरीर है, देखो आप, ये छोटे से बड़ा होता है, फिर माँ के गर्भ में रहता है, फिर बड़ा होता है, फिर उसके बाद ये आता है, फिर ये हो कभी अगर प्रेत योनि में भी आ सकता है मरने के बाद, हो सकता है भूत बन जाए, नहीं बनेगा तो किसी और योनि में आ सकता है। ये जो छोटे छोटे मगरमच्छ, सील, वेल, घोड़ा, गाय, शेर, बंदर, कोई भी योनि उसको मिल सकती है। कोई भी ड्रेस, ये सब कपड़े हैं, सारे क्या हैं? कपड़े हैं। अब ये एक कहानी है जिसको आपको ध्यान से सुनना है। एक बार क्या हुआ, एक राजा, एक राजा का बेटा राजकुमार एक गांव में चहल टहल रहा था, तो उसने देखा कि एक बहुत ही सुंदर स्त्री वहां पर है। उसने उस स्त्री से बात की और उसको कहा कि मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूं और मैं एक हफ्ते बाद आऊंगा और फिर तुमसे विवाह करूंगा।
तो वो जो स्त्री है उसने कहा कि ठीक है। जब एक हफ़्ते बाद ये राजा आया तो राजा ने देखा कि वहाँ पर वो स्त्री नहीं है और एक बूढ़ी सी स्त्री वहाँ पर बैठी हुई है। तो राजा ने इससे पूछा कि अरे वो बूढ़ी जो स्त्री थी, अरे ये जहाँ पर एक सुंदर बहुत स्त्री रहती थी वो कहाँ चली गई? तो उस राजकुमार को वो स्त्री जो है कहती है कि मैं ही वो स्त्री हूँ, लेकिन मैंने अपनी सुंदरता इस इन पात्रों में इकट्ठा करके रख दी है। तो इन एक हफ्तों में उसने क्या किया, बहुत सारे लैक्सेटिव, परगेटिव्स ऐसी दवाइयाँ खाई जिससे कि उसको बहुत सारी उल्टी आई, टॉयलेट किया और ये सब कुछ उसने एक तीन डिब्बों में इकट्ठा कर दिया। और वो कुछ दिन में बहुत दुबली पतली हो गई और बहुत शरीर नश्वर, शरीर बेकार हो गया। तो वो सुंदर नहीं दिख रही थी। तो अब राजकुमार को उसने कहा कि मैंने अपनी सुंदरता इन तीन डिब्बों में इकट्ठा कर दी। तो इस तरह से हमको ये शिक्षा मिलती है यहाँ पर कि ये जो सुंदरता है इस संसार में, ये क्या है? ये केवल ये कुछ चीजें हैं जो भरा रहता है, मांस, हड्डी, इसी से ये सुंदरता होती है। तो इसी को ये बता रहे हैं कि ये तो ऊपर का कवरिंग है, ये जो शरीर है ये तो कवरिंग है ऊपर का। अब आत्मा का आकार कितना है? आत्मा एक बाल के नोक के एक बटा दस हजारवें हिस्से के बराबर है, इतना इसका साइज है आत्मा का। ये श्वेताश्वतर उपनिषद में कहा गया है। बालाग्र शतभागस्य शतधा कल्पितस्य च भागो जीवः सविज्ञेयः सचानन्त्याय कल्पते। और इसी तरह से केशाग्र शतभाग्य शतांश साधशात्मकः जीवः सूक्ष्म स्वरूपोयम संख्यातीतो ही चित्कणः, ये लिखा हुआ है शास्त्र में। हम्म। लेकिन उतनी छोटी आत्मा चींटी में भी है, उतनी ही छोटी आत्मा हाथी में भी है, दोनों को वो चलाती है। हम्म। इसलिए आत्मा की मृत्यु कभी नहीं होती, न उसको काटा जा सकता है, न तलवार से, न उसको पानी में भिगाया जा सकता है, न जलाया जा सकता है। अब आत्मा कहाँ रहती है? तो हृदय के क्षेत्र में निवास करती है। अगर हार्ट ट्रांसप्लांट हो जाए तो भी उसी क्षेत्र में वो रहती है। एषोऽणुरात्मा चेतसा विदितव्यो यस्मिन् प्राणः संविवेश प्राणैश्चित्तं सर्वमोतं प्रजानां यस्मिन् विशुद्धे विभवत्येष आत्मा। आत्मा आकार में अणुतुल्य है, जिसे पूर्ण बुद्धि के द्वारा जाना जा सकता है। यह अणु आत्मा पाँच प्रकार के प्राणों में तैर रही है, प्राण, अपान, व्यान, समान, उदान। यह हृदय के भीतर स्थित है और देहधारी जीव के पूरे शरीर में अपने प्रभाव का विस्तार करता है। जब आत्मा को पाँच वायुओं के कलमश से शुद्ध कर लिया जाता है तो इसका आध्यात्मिक प्रभाव प्रकट होता है।
तो ये आत्मा का बताया, सारा डिटेल शास्त्रों में देख रहे हैं आप, एक एक श्लोक लिखा हुआ है, इन सब के ऊपर कहाँ पे रहता है, सबका श्लोक है। ये जो आत्मा है। तो आजकल हम लोग क्या कर रहे हैं, पिंजरे का तो केयर कर रहे हैं, बाहर के शरीर का खूब तेल लगा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन आत्मा को नहीं समझ रहे हैं। तो ये हम भौतिक शरीर नहीं है, हम ये आत्मा है, ठीक है। तो इस तरह से आज ये हम कंप्लीट करते हैं। कुछ पीछे का कुछ एक चीजें छूट गई थी जिसको हम आज थोड़ा सा और भी चर्चा करेंगे। एक तो हमने ये चर्चा कर ली थी कि भगवान जो हैं होते हैं दूसरे वाले सेशन में, है ना नहीं। तो आज ये भी थोड़ा सा हम चर्चा कर लेते हैं कि क्या भगवान अनेक हैं या फिर एक है। हम्म। अब देखो, कोई कह सकता है कि अलग-अलग धर्म हैं, तो कैसे सही माने कौन सा धर्म सही है। एक मूवी आई थी अभी कुछ दिन पहले, आप में से कोई बता सकता है कौन सी मूवी आई थी जो धर्म को ऐसे बताते थे कि ठप्पा है, है ना नहीं, वो आपके पीछे एक ठप्पा लगा दिया गया है, है?
पीके।
पीके मूवी आई थी, है ना नहीं। हम्म, तो वो कहते हैं ठप्पा है। तो अलग-अलग धर्म में अलग-अलग तरीके हैं, कैसे हम पता करेंगे कि कौन सा ठीक है। हम्म, तो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि कौन भगवान है, अनेक शास्त्र क्यों है। अब देखो, अलग-अलग धर्म जो हैं अलग-अलग स्तर के लोगों के लिए बनाए गए हैं। हम्म, जैसे सनातन धर्म है, ये सृष्टि के आरंभ से ही प्रकाशित है। हम्म, सह यज्ञाः प्रजाः सृष्टाः पुरोचाव प्रजापतिः अनेन प्रसविष्यध्वमेष वो अस्तित्वष्ट कामधुक। सृष्टि के प्रारंभ में ही ये था, लेकिन Bhagvad Gita जो है बोली गई 5000 वर्ष पहले, बौद्ध धर्म आया 3700 साल पहले, ईसा मसीह आए 2000 साल पहले, मोहम्मद पैगंबर 1300 साल पहले। लेकिन सनातन धर्म जो है वो अनादिकाल से चला आ रहा है। अब कोई कह सकता है कि प्रभु जी फिर इतने धर्म क्यों हैं? क्योंकि ज्ञान को समझने और आत्मसात करने की योग्यता अलग-अलग है, और कि अगर कठिन हो जाएगा तो लोग रिजेक्ट कर देंगे इसको, है ना नहीं, इसलिए अलग-अलग है। और धीरे-धीरे उसको अपने स्तर से आगे बढ़ाने के लिए भी ये किया गया है। कैसे? देखो, मान लो कोई छोटा बच्चा है, उसको कहा जाता है कि 2 में से 5 निकालो, तो वो कहेगा ये तो बेकार है, क्वेश्चन ही गलत है। थोड़ा बड़ा बच्चा है वो टू माइनस फाइव बोलेगा, माइनस थ्री, और अल्फा बीटा गामा कोई बड़ा है तो वो अल्फा बीटा गामा कर सकता है।
तो इसका मतलब ये है कि हर एक स्तर के बच्चे को अलग अलग चीजें बताई जाती हैं। अगर इस वाले बच्चे को ये बताया जाए टू माइनस फाइव तो ये फिर कहेगा कि ये तो क्वेश्चन ही गलत है। इसी तरह से सनातन धर्म जो है वो सबसे श्रेष्ठ है, और बाकी जो धर्म है ये देखेंगे, इस सब धर्मों में एक जैसा ही सिद्धांत तो है। जैसे कि ईसाई धर्म में ये कहते हैं कि भगवान एक हैं और हम सब उनके संतान हैं और हमको धीरे धीरे उनके पास ही जाना है और उनसे प्रेम करना ही जीवन का लक्ष्य है। लेकिन बाइबल में ये कहा गया है, Ye men of less faith, I have a lot to tell you, but cannot understand now, but you cannot, but cannot understand now. आप लोग अभी इसको समझ नहीं सकते, मुझे और बताना है आपको। कुरान में ये कहते हैं, thou shall not have sex with your mother and sisters, fourth Surah verse 23-24। मतलब कम से कम इनको तो छोड़ दो। वो लोग क्या करते थे, इस स्तर पे थे कि अपने मम्मी को भी नहीं छोड़ते थे इस्लाम धर्म के लोग। इसलिए इस्लाम आने से पहले उस एरिया में जहां पर वो सऊदी अरब में वो आया था, तो ये स्तर था, तो इसलिए उसको सुधारने के लिए इन्होंने कहा कम से कम इन लोगों को तो छोड़ दो। लेकिन Bhagvad Gita में क्या स्तर है? I am giving you complete knowledge beyond which there is nothing more to be known. ऐसा भगवान Bhagvad Gita में कहते हैं। ज्ञानम ते हम सविज्ञानम इदम वक्ष्यामि अशेषतः यज ज्ञात्वा नेह भूयोन्य यज ज्ञात्वा अव्यम अवशिष्यते। अब स्तर को भी देखना होता है। स्तर का मतलब यह है अर्चना के क्या-क्या विभाग हैं। जैसे कि सबसे पहले कोई भगवान के पास आता है तो डर से आता है, जैसे कि कहेगा कि अरे भगवान पास करा देना, या फिर भगवान मेरा कुछ बुरा ना हो। इसके ऊपर वाले जो होते हैं वो कहते हैं कि भाई कोई इच्छा होनी चाहिए, है नहीं कोई इच्छा मतलब भगवान मुझे बिल्डिंग बनवा दो, मेरी कार मुझे दिलवा दो। और कुछ लोग ये सोचते हैं कि चलो भगवान होते हैं भाई, हमारा कर्तव्य है, कुछ तो पूजा पाठ करना चाहिए। तो वो लोग इस स्तर पे कर्तव्य के लेवल पे भगवान की पूजा करते हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं जो कि प्रेम से भगवान की सेवा करते हैं। तो सबसे श्रेष्ठ जो स्तर है भगवान से प्रेम करने का, वो भक्ति करने का, वो है प्रेम। सबसे पहला है फियर, डिजायर, ड्यूटी, लव। कुछ लोग ये समझते हैं कि भैया कुछ गड़बड़ होगा तो, अब इस्लाम धर्म में क्या कहा जाता है, अल्लाह से डर, परवरदिगार से डर, है ना नहीं। तो ये डर की भक्ति सिखाते हैं, है ना नहीं। और अब क्रिश्चियनिटी में क्या कहते हैं, give us our daily bread, O God forgive our sin and give us our daily bread. हमारी रोटियां हमें देते रहिए, ऐसे बाइबल में कहा जाता है। और कुछ लोग अपने कर्तव्य करते हैं, जैसे कि हिंदू धर्म में भी कुछ लोग होते हैं, हर दिन सुबह पूजा करेंगे फिर उसके बाद जाएंगे, बस इतना उनका रहता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो प्रेम से भगवान की सेवा करते हैं।
अब बहुत सारे ग्रंथ हैं, लेकिन इन दोनों ग्रंथों में श्रीमद् भागवत और भगवत गीता में इसके बारे में सही सही उल्लेख किया गया है। अब कोई कह सकता है कि ये जो किताबें हैं इस पर हम कैसे विश्वास करें? अब देखो, कोई कह सकता है कि विश्वास कैसे करें, लेकिन हम विश्वास करते हैं कि नहीं करते? हम लोग विश्वास करते हैं। जैसे कि कोई भी मोबाइल है, उसका एक मैनुअल होता है, उस पर हम विश्वास करते हैं और जो भी जो है कहता है उसको हम मानते हैं। तो ये शास्त्र जो हैं ये एक तरह से एक मैनुअल के जैसे हैं। शास्त्र जो है इस दुनिया के मैनुअल है। ऐसे कोई माँ है, वो अगर बता देती है कि कौन है हमारे पिताजी, तो हम मान लेते हैं। उसी तरह से शास्त्र हमारी माँ के जैसे हैं, वो जो कहते हैं हम उसको मान लेते हैं। भगवान के बारे में कहाँ कहा गया है, भगवान जो है भगवत गीता में ये कहा गया है, अहम सर्वस्व प्रभो मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता। मैं समस्त आध्यात्मिक भौतिक जगतों का कारण हूं, प्रत्येक वस्तु मुझी से उद्भूत है। और ये भगवान भगवत गीता में खुद ही कहते हैं। भगवान के अनेक अनेक अवतार हैं और अनेक जो देवी देवता हैं ये सब भी भगवान की ही शक्तियां हैं। ये लोग एक एक डिपार्टमेंट के इंचार्ज हैं, ये ध्यान देने वाली बात है। वेद में ये कहा गया है ब्रह्मण्यो देवकी पुत्रः। देखो आप, कृष्ण परम भगवान है, ऐसा हम क्यों कहते हैं? बार बार लोग कहते हैं कि कृष्ण ही भगवान क्यों? तो यहाँ पे <coughs> ब्रह्मण्यो देवकी पुत्रः, देवकी पुत्र कृष्ण ही भगवान हैं। मोक्ष धर्म में कहा गया है प्रजापतिम च रुद्रम चाप्यहमेव सृजामि वै तो ही माम न विजानीतो मम माया विमोहितो। वराह पुराण में कहा गया है नारायण परो देवस तस्मात् जातश्चतुर्मुखः तस्मात् रुद्रो भवेद् वेद्वः स च सर्वज्ञतां गतः। कृष्ण जो हैं ये सभी प्रकार के अवतारों के स्रोत हैं। ये श्रीमद् भागवत में कहा गया है एते शांश कला पुंसः कृष्णस्तु भगवान स्वयं इंद्रारि व्याकुलम लोके मृडयन्ति युगे युगे। एते च अंश कला पुंसः, ये अंश और कला अवतार हैं ये सारे भगवान के, है ना। कृष्णस्तु भगवान स्वयं, लेकिन कृष्ण जो हैं वो भगवान स्वयं है।
कृष्ण खुद ही ये कहते हैं, कोई और शिव जी और इंद्र, अग्नि, ये लोग कभी भी नहीं कहते कि मैं भगवान हूँ। लेकिन भगवान कहते हैं प्रकृतिम स्वाम वष्टभ्य विसृजामि पुनः पुनः भूतग्राम एवं कृष्णम कृष्णम वशम प्रकृतेर्वशात। मेरी इच्छा से बार बार इसका सृजन और प्रलय होता है। तो ये आपने फ़ोटो देखी होगी, इसमें देख रहे हैं ये भगवान जो है लेटे हुए हैं और ये सब अनेकों ब्रह्मांडों की संरचना कर रहे हैं। ये जो अंदर अंदर एक ब्रह्मांड है ना, इनकी संरचना कर रहे हैं। अब ब्रह्म संहिता में ये लिखा हुआ है, ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारण। तो ये कृष्ण भगवान है ऐसा बताया गया है। ये देखो आप, ये जो मैप है इसमें आपको दिख रहा होगा, ये दुनिया के बारे में बता रहे हैं। ये एक ब्रह्मांड है, देखो ये एक ब्रह्मांड है, इसमें गर्भोदक जल ये होता है, इसके अंदर भगवान विष्णु वास करते हैं। इनके नाभि से एक कमल निकलता है जिसके ऊपर ब्रह्मा जी वास करते हैं, और इसी नाभि कमल के धुरी को रखते हुए सारे जो बाकी लोग हैं, चौदह लोग, वो होते हैं। और इसके बाद फिर क्या होता है, फिर इसके ऊपर एक कारणोदकशायी विष्णु होते हैं जिनके शरीर से सारे ब्रह्मांड निकलते हैं। इसके ऊपर कारण जल होता है और इसके ऊपर होता है ब्रह्म ज्योति, जो भगवान के शरीर से निकलने वाली लाइट है। हम्म। और ब्रह्म ज्योति से ऊपर होता है कैलाश, ये महेश धाम है, है ना, नहीं, शिव जी का धाम है, सदाशिव का। इसके ऊपर ऐश्वर्य धाम है, मतलब वैकुंठ है। यहाँ पे सारे भगवान के अलग-अलग रूपों के वैकुंठ होते हैं। इसके ऊपर माधुर्य धाम होता है, जो गोलोक वृंदावन है वो है, जहां पर भगवान कृष्ण रहते हैं। तो ऐसा शास्त्रों में वर्णन मिलता है। इस भगवान श्री कृष्ण जो सभी भक्तों के आराध्य हैं, अनंत लक्ष्मियों के स्वामी हैं, समस्त यज्ञपति समस्त जीवों के स्वामी हैं, बुद्धि के नियंत्रक समस्त लोगों के अधिष्ठाता हैं, जो इस धरती पर अवतार धारण करते हैं, प्रकट हुए हैं, कृपया मुझ पर दयालु हो। तो ये तैत्तिरीय उपनिषद में देखो क्या लिखा हुआ है, रसो वै सह रसाम ही एवं लब्ध्वा आनंदी भवति। जब कोई आनंद गंध समस्त रसों के अधिष्ठान भगवान श्री कृष्ण के दिव्य स्वरूपों को समझ जाता है तो वह निश्चित रूप से आनंद को प्राप्त करता है। भगवान भी फिर Bhagvad Gita में कहते हैं, अहम सर्वस्य प्रभु मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता। अब कोई कह सकता है कि कृष्ण परम भगवान है, ये हम कैसे माने? एक तो शास्त्र का प्रमाण है, दूसरा जो अभी हमने चर्चा किया, ये दूसरा क्या प्रमाण है? ऐश्वर्य से समग्रस्य वीर्यस्य यशस्य श्रिय ज्ञान वैज्ञार वैराग्योश्चैव शन्नाम भग इतिंगना।
अब कह रहे हैं कि भगवान की परिभाषा अगर है तो भगवान के अंदर छह चीजें होनी चाहिए। सबसे पहली चीज, भगवान वो है जो सभी षड ऐश्वर्यों को असीमित मात्रा में धारण करता है। कौन से छह ऐश्वर्य हैं? संपत्ति, शक्ति, यश, सौंदर्य, ज्ञान और वैराग्य। सारी संपत्ति उसकी है, अत्यंत शक्तिशाली है, अत्यंत यशवान है, बहुत ही सुंदर है, बहुत ज्ञानवान है और बहुत ज्यादा वैराग्य है। तो ये जो छह चीजें अगर किसी के अंदर होती हैं तो वो भगवान होता है। तो भगवान को देखें आप, भगवान बहुत सुंदर है, सारा धन ही उनका है, और भगवान के कितना यश है, कोई ना कोई किसी न किसी रूप में, चाहे अमेरिका चले जाओ चाहे युगांडा चले जाओ, भगवान की पूजा अवश्य करता है किसी न किसी रूप में। और ज्ञान, भगवान के पास इतना ज्ञान है कि चौसठ दिनों में ही सारी कलाओं को पारंगत कर लेते हैं और Bhagvad Gita का ज्ञान स्वयं देते हैं। वैराग्य इतना है कि कितना आसक्ति होने के बावजूद भी भगवान कृष्ण गोपियों को, यशोदा मैया को अपने कर्तव्य के लिए छोड़ देते हैं। और शक्तिशाली इतने हैं कि गोवर्धन पर्वत उठा लेते हैं। इसलिए संपत्ति भगवान के पास सारी, यद यद विभूतिमस्तत्वम श्रीमद ऊर्जितमेव वा तत्तदेवावगच्छत्वम मम तेजो संभवम। संपत्ति, फिर शक्ति, भगवान की कितनी शक्ति है ये देखो। फिर यश, भगवान ने Bhagvad Gita बोली है ना, ज्ञान है ना, और भगवान कितने सुंदर है, ज्ञान Bhagvad Gita भगवान बोल ही रहे। त्याग और वैराग्य कितना है कि किस तरह से जो है भगवान ऐसे लोगों को जो इतना प्रेम करते हैं उनको भी छोड़ के चले जाते हैं। अब कोई कहता है कि कई सारे भगवान हैं कि एक ही भगवान है, है ना? तो भगवान जैसे सूरज के अलग-अलग नाम होते हैं, उसी तरह से भगवान के कई सारे नाम हैं, जैसे भगवान, परमात्मा, अल्लाह, श्री कृष्ण, जहोवा या फिर राम। अब भगवान निराकार हैं कि साकार हैं? जैसे भग-, सूर्य से किरण निकलती है वैसे ही भगवान से ही ब्रह्म ज्योति निकलती है। हम्म, तो शास्त्र क्या कहता है कि भगवान का ज्ञान हमको तीन प्रकार से मिल सकता है। वदंती तत्तत्विदस्तत्त्वं यज्ञानम अद्वयम अव्ययम ब्रह्माति परमात्मेति भगवान इति शब्दते। भगवान सर्वत्र और सब कुछ है। ब्रह्म सबसे पहला जो साक्षात्कार किसी को होता है भगवान का, वो होता है ब्रह्म, मतलब लाइट है। फिर उसके बाद फिर परमात्मा के रूप में भगवान रहते हैं सबके हृदय में। और फिर एक व्यक्ति हैं भगवान, जो कि सेवा स्वीकार करते हैं, गायों को चराते हैं। ये भगवान गोलोक वृंदावन में रह करके लीलाएं भी करते हैं। तो अब कोई ये कहता है कि भगवान व्यक्ति नहीं है, एक लाइट है बस, निराकार है भगवान, ओमकार है भगवान। नहीं, यहां पर देखो क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? भगवान की आंखें, देखो ये बाइबल में कहा गया है। बाइबल में क्या कहा गया है? We also read under his feet inscribed with the finger of God, है ना। तो ये भगवान के रूप को ही तो इंगित कर रहा है। मतलब बाइबल, कुरान और अलग-अलग ग्रंथ भी ये कहते हैं कि भगवान का कोई रूप है। बाइबल में लिखा हुआ है God made man in his own form, ठीक है। गॉड अपीयर्ड बिफोर अब्राहम, मतलब गॉड अपीयर्ड बिफोर अब्राहम मतलब गॉड प्रकट हुए, इसका मतलब कोई रूप तो होगा तभी तो। तो भगवान साकार भी हैं और निराकार भी हैं, हमारे अनुभव के दायरे में भी हैं और अनुभव से परे भी हैं। तो ब्रह्म, परमात्मा और भगवान, ये तीन तरह से इसका साक्षात्कार होता है। Bhagvad Gita क्या बताती है? श्री कृष्ण भगवान है और वो एक व्यक्ति है। तो फिर ये देवी देवता क्या है? देवी देवता अलग-अलग डिपार्टमेंट के हेड है, जैसे sales head, finance head, marketing head, purchase head. वैसे ही भौतिक सृष्टि में भी पानी के डिपार्टमेंट, जल संसाधन एवं आपूर्ति मंत्री कौन है? देवराज इंद्र, बारिश के देवता। उसी तरह से ऊर्जा मंत्री कौन है? सूर्यदेव। उसी तरह से राज्य मंत्री ऊर्जा विभाग के अग्निदेव, फिर राज्य मंत्री जल विभाग के वरुण देव, फिर वायु आपूर्ति मंत्री वायुदेव, वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर लक्ष्मी जी, है ना। नहीं, भगवान क्या है? प्रधानमंत्री। दुर्गा देवी क्या है? गृह मंत्री, होम मिनिस्टर। रक्षा मंत्री कार्तिकेय, शिक्षा मंत्री सरस्वती देवी। तो ये सब मंत्री के जैसे हैं। मानव संसाधन एवं कानूनी मंत्री यमराज, <laughs> गृह निर्माण मंत्री विश्वकर्मा ब्रह्मा जी। तो इस तरह से अलग अलग जो है देवी देवता एक पोस्ट है जो कि किसी एक कार्य के मैनेजर को दिया जाता है। तो ये 33 करोड़ देवी देवता का मतलब है 33 टाइप के देवी देवता, एक एक टाइप में एक एक करोड़ देवी देवता है, ठीक है।
अब देवी देवताओं की जो पूजा की जाती है वो किसी न किसी भौतिक इच्छा से की जाती है, लेकिन भगवान की पूजा किसी इच्छा से नहीं की जाती है ना, नहीं, क्योंकि भौतिक चीज अगर मांगेंगे तो इसी संसार में फंसना पड़ेगा, लेकिन भगवान की सेवा मांगेंगे तो वो भगवान के धाम हम जाएंगे, है ना, नहीं, ठीक है। तो ये देवी देवता के बारे में, अगर देवी देवताओं को हम अगर पत्तों को पानी पिलाएंगे तो हो सकता है पेड़ सूख जाए, लेकिन अगर हम पेड़ की जड़ में पानी डालेंगे तो भगवान को अगर यथा तरोर मूल निषेचनेन तृप्यन्ति तत्स्कंद भुजोपशाखा प्राणोपहारा चेथेन्द्रियाणाम तथैव सर्वाहणम अच्युतेज, तो फिर ये जो है जड़ में भगवान की सेवा करने पर अब वो ज्यादा संतुष्ट होते हैं। अब कोई कहता है कि देवी देवता कैसे हैं, वो आपकी इच्छा के अनुसार कुछ देंगे। मान लो आपने इंद्र से कुछ मांगा तो आपको देंगे, उनकी पूजा करो वो देंगे। लेकिन भगवान जो है, जो आपको जरूरत रहेगी उसके अनुसार देंगे, जो वास्तविक जरूरत रहेगी। लेकिन इसमें जो है भगवान देवी देवता की भक्ति में बहुत स्ट्रिक्ट रहना पड़ता है। एक बार एक व्यक्ति था जो कि दुर्गा देवी का बहुत बड़ा भक्त था। तो एक दिन क्या हुआ, दुर्गा देवी जो थी, दुर्गा देवी का एक व्यक्ति था जो कि बहुत बड़ा भक्त था। जब भी विवाह करके आता था तो अपनी उस पत्नी को ले आकर के दुर्गा देवी को सौंपता था और कहता था भवानी भक्षितु भार्या। जैसे ही वो ये कहता था उसकी पत्नी जो है कुछ ही दिन में मर जाती थी। तो वो सोचा कि ऐसा क्यों हो गया है, हो जाता है। एक शादी किया, दूसरी शादी किया, जब तीसरी शादी किया कहने ही जा रहा था भवानी, तब तक तो उसकी पत्नी ने कहा भवानी रक्षितु भार्या बोलना है, मतलब मेरी पत्नी की रक्षा करो हे भवानी। तो आप देख रहे हैं देवी देवताओं की पूजा में बहुत स्ट्रिक्टनेस है। अगर ठीक है किया तो ठीक है, नहीं तो बहुत स्ट्रिक्ट है, है ना। नहीं सही सही मंत्र नहीं बोला तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। अगर सारे देवी देवताओं की पूजा करने जाएंगे तो एक सेकंड में अड़तीस सौ बीस देवताओं की पूजा करनी पड़ेगी। एक दिन में हर एक सेकंड में अड़तीस सौ बीस देवताओं की पूजा करनी पड़ेगी। इसलिए कृष्ण परम भगवान है, बाकी सब डिपार्टमेंट है, है ना। नहीं तो क्या करना है, लेकिन क्या उनका रिस्पेक्ट नहीं करना है? उनका रिस्पेक्ट करना है। पुलिस कमिश्नर के साथ हम पुलिस बल का भी आदर करते हैं, उसी तरह से हमें देवी देवताओं को भी सम्मान करना चाहिए, लेकिन पूजा केवल भगवान कृष्ण की करनी चाहिए। हम्म। तो इस तरह से ये जो है ये भी एक था जो कि हमें आज कवर करना था, तो इसको हमने कवर कर दिया है। ठीक है, अभी मैं कुछ आपको कोई प्रश्न है किसी को? नहीं तो मैं कुछ प्रश्न पूछता हूँ।
चलो, तो आप अगर किसी का कोई प्रश्न है तो आप पूछो फिर एक बार मुझसे। जो आपको मैंने आज दिखाया उसमें किसी का कोई प्रश्न है? हाँ रोहित।
सनातन का अर्थ क्या होता है?
इटर्नल। सनातन का अर्थ है इटर्नल। ठीक है, और कोई प्रश्न? ठीक है, तो ये अभी मैं आपसे प्रश्न पूछता हूँ, आप इसका उत्तर देने का प्रयास करना, ठीक है? देखते हैं।
Those who stay at home.
एक वीडियो, एक वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये वीडियो आप ध्यान से देखना। हम्म, एक मिनट।
Those who stay at home as householders must act to earn their livelihood, and instead of trying to enjoy the results of their work themselves, they should offer those results to Krishna.
ये जापान की एक भक्त फैमिली है, देखिए कैसे ये रहती है।
介紹です。もしもし。
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
これがビデオ
緊張した。これはすごい。朝あの、そのロボットみたいにしてたから。
永久に同一である。魂は目に見えず想像を絶し変わ。
ठीक है, तो ये जो वीडियो है इसमें ये दिखा रहे हैं किस प्रकार से कृष्ण भावना भावित एक फैमिली है, हम्म, जो डिवोटी फैमिली है वो कैसे रहती है। ठीक है, तो ये जो था आज इतना ही हमें कवर करना था। अभी हम इसको यहीं पर समाप्त करते हैं। आपका सबका जो भी आपको है वो समझ में आ रहा है सब कुछ आपको जो मैं बता रहा हूँ ये समझ में आ रहा है? अभी आपको हो सकता है कि थोड़ा उतना अच्छे से नहीं वो होगा, लेकिन जब आप अभी आपको ये प्रिपेयर करना है तो जब आप इसको प्रेजेंटेशन करेंगे तो धीरे-धीरे आपको सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। <clears throat> ठीक है, मैं एक दो प्रश्न आपसे पूछता हूँ, आप बताना, देखते हैं किसको कितना याद हुआ है। हम्म। आत्मा का साइज कितना है, कौन बताएगा? आत्मा का साइज हमने चर्चा किया था, one by ten thousand part of the tip of the hair. ठीक है, और चलो एक और प्रश्न, सूक्ष्म शरीर जो है, इस शरीर में हमारे जो शरीर है इसमें तीन चीजें हैं ना, एक स्थूल शरीर, एक सूक्ष्म शरीर, एक आ, आत्मा। तो आत्मा किसकी बनी होती है?
देखो देखो सारा हाँ। फिर से मैं आपको सारा दिखाता हूँ, है ना, ध्यान से देखो आप, है। फिर से सारा रिवाइज करते हैं। मैं कौन हूँ? मैं आत्मा हूँ। ये हमने एक देखा था कि 410 रुपए की ही है हमारा शरीर अगर केमिकल है तो, है ना नहीं। फिर हमने ये बोला था कि जैसे कार होता है उसके अंदर ड्राइवर होता है, उसी तरह से जैसे पिंजड़े के अंदर एक पक्षी होता है, वैसे ही हमारी आत्मा भी रहती है। और इसकी प्रूफ क्या है? It thinks, thinking, feeling, willing, ये सब इसके कुछ भावना होनी चाहिए, अनुभव, इच्छा करना, ये सब इसका लक्षण है। तो इसके क्या प्रूफ्स हैं आत्मा के? तर्क, वैज्ञानिक प्रमाण और शास्त्र प्रमाण। तर्क से क्या कहते हैं कि जैसे कोई शरीर है वो मर जाता है तो लोग कहते हैं डेड बॉडी को उठाओ, उस व्यक्ति को नहीं कहते हैं। तो ये सब कुछ तो है, लेकिन फिर वो आत्मा चली जाती है। इसका मतलब ये है कि लिवर, किडनी, ये सब आत्मा नहीं है, आत्मा कुछ और ही है, है ना नहीं। तो आत्मा को देखने का तरीका क्या है? शास्त्र से इसको देख सकते हैं। जैसे कि कोई कहे कि मेरा हाथ है, मेरा पैर है, मेरा सिर है, इसका मतलब किसका है ये? हमारे आत्मा का है, मतलब हम हैं, जो आत्मा है वो हम हैं। तो इसके लिए हमने कुछ प्रूफ डिस्कस किए थे। एक तो नियर डेथ एक्सपीरियंस और आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस, ऐसे बहुत सारे केसेस रिकॉर्डेड हैं। पुनर्जन्म के ऊपर हमने चर्चा किया था, बहुत सारे केसेस ऐसे रिकॉर्डेड हैं जिससे पता चलता है कि वही आत्मा अलग-अलग शरीरों में जाती है। शास्त्रों में क्या कहा जाता है? शास्त्रों में ये कहा जाता है कि जैसे शरीर है ये बदलता रहता है, आत्मा वही रहती है। तो ये हमने चर्चा कर लिया था। अगर आप जुड़वा लोगों को भी देखोगे, ये देखो जुड़वा बच्चे हैं ना, लेकिन अलग-अलग तरीके से बिहेव करते हैं जुड़वा बच्चे भी, क्योंकि आत्मा उसमें अलग-अलग होती है। अब ये वाली स्लाइड पे आप ध्यान दीजिए, है ना। यहाँ पे मैंने कहा था आपको कि स्थूल शरीर जो है वो पांच महाभूत का बना हुआ है, भूमि, जल, वायु, अग्नि, आकाश। और सूक्ष्म शरीर जो अंदर शरीर है वो मन, बुद्धि और अहंकार का बना हुआ है। और जो अंदर आत्मा है वो सच्चित आनंद की बनी हुई है। फिर उसके बाद लिक्विड ब्यूटी की कहानी हमने सुनी थी, किस तरह से तीन डब्बों में उसने अपनी सुंदरता को रख दिया था। आत्मा का आकार मैंने बताया था, बाल की नोक का एक बटा दस हजारवां हिस्सा।
आत्मा हृदय क्षेत्र में निवास करती है। ठीक है, तो ये बताया था। फिर उसके बाद थर्ड हमने सेशन था, उसको भी हमने रिवाइज किया था। फिर हमने ये कहा था कि अगर भगवान हैं तो वो कौन है, तो अलग-अलग स्तर के जो शास्त्र, जो किताबें हैं, वो अलग-अलग लोगों की लेने, स्वीकार करने की क्षमता के आधार पर बनाए गए। जैसे कि <clears throat> टू में से माइनस टू माइनस फाइव मैंने आपको बताया। अगर इस्लाम धर्म के लोगों को एकाएक से वहां बता देंगे कि अरे मांस नहीं खाना, ये नहीं करना, वो करना, तो वो तो एकदम से भड़क जाएंगे, वो बोलेंगे हम नहीं मानते किसी धर्म। इसलिए उनके लेवल पे धर्म बनाने के लिए बताया गया, ठीक है फ्राइडे को या इस दिन तुम काट सकते हो, लेकिन उसको आठ भाग में बांटो, सात भाग जो है, सात भाग बांट दो, एक भाग खाओ। तो अलग-अलग इसमें कहा गया है कि बाइबल में ये कहा गया है कि तुम लोग अभी समझ नहीं सकते हो, मैं बताना तो चाहता हूँ। कुरान ये कहता है कि तुम अपने पत्नी और अप, अपनी जो माँ और अपनी अपनी बहन से संग नहीं करना चाहिए। लेकिन Bhagvad Gita कहती है कि इसको बताने के बाद कुछ भी ज्ञान नहीं श्रेष्ठ रह जाएगा। उसके बाद फिर हमने बताया था प्रेम के स्तर, अर्चना पूजा करने के स्तर क्या है। कुछ लोग भय से करते हैं, जैसे अल्लाह परवरदिगार आलम है, इस तरह से। और इच्छा से कुछ लोग करते हैं कि कुछ प्राप्त करना है भगवान से, जैसे मैंने आपको give us our daily bread का एग्जाम्पल दिया। कुछ लोग ड्यूटी से करते हैं कि चलो भगवान का करेंगे तो ठीक ही है, है ना नहीं। कुछ लोग प्रेम से करते हैं। तो इस तरह से अलग-अलग शास्त्र में इसका वर्णन मिलता है। शास्त्रों में क्यों विश्वास करें? अब ये शास्त्र हमारे माँ के जैसे एक मैनुअल है। अगर हम इन शास्त्रों में हम विश्वास करते हैं तो हमें तुरंत पता चल जाएगा, नहीं तो रिसर्च करना पड़ेगा। अब भगवान की परिभाषा क्या है, तो यहाँ पे कहते हैं कि भगवान Bhagvad Gita में खुद कहते हैं अहम सर्वस्व प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते, मैं ही सबसे श्रेष्ठ हूं, ऐसा बताए हैं कृष्ण। तो अनेक देवता क्या हैं? अब देखो शास्त्रों में ये लिखा हुआ है कि ब्रह्मण्यो देवकी पुत्र, भगवान कौन है? देवकी पुत्र जो है कृष्ण है, वही भगवान है। तो अलग-अलग शास्त्रों में इसका वर्णन मिलता है। अब छह चीजें होनी चाहिए किसी, अगर वो कोई भगवान है तो उसके अंदर अनंत संपत्ति, शक्ति, अनंत यश, अनंत सौंदर्य, अनंत ज्ञान और अनंत वैराग्य होना चाहिए। अगर ये है तो वो ठीक है, तो वो भगवान है। ये विष्णु पुराण में लिखा हुआ। हम्म, तो भगवान के अंदर अनंत संपत्ति है, भगवान कृष्ण अत्यंत शक्तिशाली हैं, यश है और कितने सुंदर हैं, ज्ञान है और वैराग्य है। तो इससे पता चलता है कि भगवान ये है। तो बाकी जो देवी देवता क्या हैं, ये जो देवी देवता हैं ये सभी, अच्छा भगवान तीन रूप में रहते हैं, एक तो लाइट ब्रह्म ज्योति, परमात्मा और भगवान सगुण रूप में। हम्म। तो यहाँ पर अलग-अलग धर्मों में कहा गया है कि ये भगवान का रूप होता है, कान, ईयर ऑफ द लॉर्ड, है ना, God made man in his own form, ये सब कहा गया है। हम्म। तो देवी देवता क्या है? ये सब डिपार्टमेंट के हेड है, है ना, सारे, कोई जल संसाधन मंत्री, ऊर्जा मंत्री, है ना, वायु आपूर्ति मंत्री, शिक्षा मंत्री, गृह मंत्री, रक्षा मंत्री इत्यादि हैं। सब लोग कोई ना कोई हेड है, ये कोई भगवान नहीं है ये लोग, है ना, ठीक है। तो इसलिए सबकी आराधना से श्रेष्ठ है भगवान की आराधना करना, ठीक है। मैंने आपको इसका मतलब ये भी नहीं है कि हमको इनको डिसरेस्पेक्ट करना है, देवी देवताओं का निरादर नहीं करना चाहिए। तो इस तरह से मैंने आपको ये दोनों ही बता दिया। आपको अभी थोड़ा रिवाइज हुआ? चलो अभी मैं पूछता हूँ, सूक्ष्म शरीर किसका बना हुआ है, कौन बताएगा?
पांच तत्वों का।
सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर नहीं, स्थूल शरीर पांच तत्वों का है। सूक्ष्म शरीर जो है, जो इस बाहर के शरीर के अंदर है, वो कौन से, किसका बना हुआ है?
अहंकार।
अहंकार एक, और हाँ मंगल,
सर मन, अहंकार।
हाँ मन, बुद्धि और अहंकार, हाँ। सूक्ष्म शरीर बन। अच्छा, भूत का मतलब क्या होता है? भूत क्या है? भूत का मतलब, भूत जो बन जाता है उसका मतलब, हाँ विजयदीप बताओ।
सूक्ष्म सूक्ष्म शरीर।
हाँ, सूक्ष्म शरीर और आत्मा, ये दोनों ही बस रहते हैं तो वो भूत होता है। और आपको जान करके हैरानी होगी कि जब आप यहाँ से नरक इत्यादि या इस भौतिक जो ये मैंने आपको दिखाया ना, ये जी मैं इसमें देखता हूँ, आपको दिखाता हूँ ना, पर कहाँ पर है, आया था एक जगह पर ना, एक जगह पर ये आया था बस, हाँ ये देखो, ये मैंने आपको बताया था ना कि ये जो है, ये जो चौदह लोक है, इसमें भी जब कोई व्यक्ति ट्रेवल करता है, ये जो इसी ब्रह्मांड में जो चौदह लोक है, इसमें ट्रेवल करते समय इसका सूक्ष्म शरीर इसके साथ जाता है। तो आत्मा के रूप में जो या भूत के रूप में सूक्ष्म शरीर ही रहता है। हम्म, चलो ठीक है, अभी मैं और छह ऐश्वर्य क्या हैं कोई बता सकता है? छह ऐश्वर्य हैं जिनसे हम प्रूव करते हैं कि ये भगवान है, है? सिक्स, उसमें से कुछ भी अगर आप बता सकें।
संपत्ति, यश, शक्ति, वैराग्य
हाँ, बहुत अच्छा, very good, very very good, very good, आपको स्मरण रहता है।
और खूबसूरती।
हम्म, ठीक है, बहुत अच्छा, ठीक है। अनंत यश, अनंत वीर्य, अनंत सौंदर्य, अनंत धन, अनंत बल, अनंत वैराग्य, ये छह चीजें हैं किसी के अंदर हैं तो वो सुंदर है, भगवान है। हम्म, ठीक है, चलो अगला प्रश्न मैं पूछता हूँ एक इस वाले, इस वाले सेशन से भी। हम्म, आत्मा के होने के तीन प्रूफ्स बता दीजिए, बस तीन प्रूफ, कोई भी तीन, मैंने बहुत सारे बताए।
एक है पुनर्जन्म की बातें याद आना।
हाँ हाँ, पुनर्जन्म और, और कोई, और कुछ? Near death experience, out of body experience, और ये लॉजिक भी, हम जब डेड बॉडी मर जाती है तो हम डेड बॉडी उठाते हैं, है ना? नहीं, हाँ, वो सब चीज़ तो वैसे ही है, लेकिन फिर भी हम कहते हैं कि ये मर गया है, है ना? नहीं, मतलब वो व्यक्ति चला गया है। हम्म, ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, ठीक है। तो अभी हम इसको यहीं पर क्लोज करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर भी अगर किसी का कोई प्रश्न आता है तो आप हैंड रेज कर सकते हैं, मैं अनम्यूट करूंगा।
हेलो।
हाँ हाँ मंगल बताओ,
सर ये मेरे दोस्त का क्वेश्चन है, वो पूछना चाहता है।
बोलो।
एक्चुअली सर मैं ये पूछ रहा था जैसे कि जो लोग मंदिरों में ये चढ़ाए जाते हैं जैसे कि दूध वगैरह, तो क्या ये सही है या गलत?
हाँ जी, हाँ जी, ये एक तरह से जो शिवलिंग है या फिर जो ये है, ये इनका एक प्रतिनिधि रूप होता है।
Yes sir.
हम्म, ये देवी देवताओं का एक प्रतिनिधि रूप होता है। ये एक डिपार्टमेंट में इनको रेसिप्रोकेशन देने का एक तरीका होता है। जैसे कि आ, आपने कभी किसी जगह पर फीडबैक डिपार्टमेंट देखा होगा, फीडबैक डिपार्टमेंट का मतलब ये है कि एक फॉर्म होता है, वो आप जाकर के जमा कर दीजिए तो वो फीडबैक वाले व्यक्ति को मिल जाता है। उसी तरह से ये सब सिस्टम्स बनाए गए। जैसे शिव जी के उस पर दूध चढ़ाना या फिर तुलसी की परिक्रमा करना, ये सब बहुत एक्स्ट्रा डायमेंशनल साइंस है। आजकल लोग ये पता लगा पा रहे हैं कि तुलसी जो है वो घर में रखने से कुछ अल्फा रेज निकलती हैं जिससे पॉजिटिव वाइब्रेशंस आते हैं। आजकल अब पता लगा रहे हैं, लेकिन हमारे शास्त्रों में पहले से ही ये तरीके, जैसे कि शादी के समय हल्दी लगाया जाता है, है ना नहीं, किसी स्त्री को या पुरुष को हल्दी लगाया जाता है, उसका विशेष कारण होता है। उसी तरह से ये सारी जो भी पद्धतियां हैं, विवाह की पद्धति या फिर पूजा या अर्चना की पद्धति, जैसे आपको मैं एक चीज दिखाता हूं, आप ध्यान से देखना। जब हम भगवान की अर्चना करते हैं तो हम पांच चीजें उनको अर्पित करते हैं। स्टार्टिंग में सबसे पहले हम अगरबत्ती अर्पित करते हैं। तो अगरबत्ती का मतलब क्या होता है, ये गंध जो है इसको हम भगवान को गंध तत्व या फिर एयर या फिर इसको ऑफर कर रहे हैं, और earth we are offer is offering, है ना नहीं। इसके बाद फिर फायर वी ऑफर. तो पंच महाभूत को पुनः हम भगवान की सेवा में लगाते हैं। जल दिया जाता है, आपने देखा होगा मंदिर में गए होंगे तो छिड़कते हैं सब जल आपके ऊपर, तो भगवान को तो ये जल अर्पित किया होता है। उसी तरह से वायु हम अर्पित करते हैं, चामर इत्यादि करते हैं। तो दिस इज ऑल साइंस. पंच महाभूत को हम पुनः भगवान को अर्पित करते हैं। दिस इज ऑल साइंस. आप सुनकर के हैरानी होगी, ये जो अमृत बनाया जाता है ये ताड़ से अगस्त्य मुनि ने इस अमृत को बनाया है। हम्म। तो ये हमको जो है पता नहीं है। तो this is all an extra dimensional science. अब शिव जी के ऊपर दूध क्यों चढ़ाते हैं, ये सारा एक्स्ट्रा डायमेंशनल साइंस है एंड इट श्योरली वर्क्स. और अगर कोई कहता है कि ये दूध जो है आप, आ, ये वेस्टेज नहीं हो जाता है, तो आप इकट्ठा कर लीजिए। कोई शिव जी के ऊपर डालने से कोई ऐसा तो है नहीं कि बहुत गड़बड़ है। आप वहां पर शिवलिंग है उसमें इकट्ठा कर लीजिए और उसको पी लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हम ये नहीं कहते कि उसको नाली में बहाना बहुत जरूरी है। हम्म। रोहित,
यस सर.
समझ में आया उनको, आपके फ्रेंड को?
Sir Mangal.
सर मैं आ गया सर, आ गया। बट सर एक क्वेश्चन और था।
हाँ हाँ बोलो।
जो सर जैसे अपनी मूवीज वगैरह में दिखाया जाता है बेसिकली कि जैसे पीके में भी दिखाया गया था कि जो अपन दूध चढ़ा रहे हैं मंदिर पे या फिर भगवान के लिए वो आस्था कर रहे हैं कि वो बोल रहे थे कि इससे अच्छा किसी को दान दे दो, वो बेटर है।
हम्म, हम्म।
सही है ये?
एक्चुअली ये जो स्पिरिचुअल चीजें होती हैं ये इतना मूल्य नहीं लगता इन कार्यों को करने में, हम्म। लेकिन इससे ज्यादा पैसा वेस्ट किया जाता है। जानते हो आप, इस संसार में केवल कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में जितना पैसा खर्च किया जाता है, अगर वो पूरा पैसा अगर केवल उसको रोक दिया जाए और उसको लगा दिया जाए तो इस संसार में 200 साल तक कोई भूखा नहीं रहेगा, कोई गरीबी नहीं रहेगी, केवल क्रीम पाउडर पे। और ये तो अनावश्यक है। इससे अब जो हमारे आध्यात्मिक कार्य हैं, सनातन धर्म है, उसमें उससे कितनी शक्ति मिलती है, हमको साफ-साफ दिखता है, कई सा-, सारे चमत्कार दिख रहे हैं, कोई बहुत शक्तिशाली व्यक्ति है, साफ-साफ दिखता है। तो इन सब चीजों में कितनी शक्ति है और इसमें लोगों की आस्था बनी हुई है, इससे कितना शक्ति मिलती है, एक मनोबल बना रहता है। लेकिन अगर वही चीज जो अब जैसे पीके मूवी है, ये मूवी बनाते हैं, उसमें से 600 करोड़ का कमाई की और 600 करोड़ में से एक भी करोड़ क्या दिया किसी ने किसी को? वो एक आधे लीटर दूध के लिए तो लोग कह रहे हैं, लेकिन वो 600 करोड़ अगर वो दें तो ज्यादा ठीक रहेगा, है कि नहीं? तो वो तो वो दे नहीं रहे। हम्म? तो इस तरह से हम ये देख सकते हैं कि ये जो आ, लोग भले ये कहते हैं इस संसार में बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो कि यूजलेसली हैं, है ना नहीं? केवल और केवल अगर कॉस्मेटिक इंडस्ट्री, पूरी कॉस्मेटिक इंडस्ट्री केवल जो है वो अगर रोक दी जाए तो उसमें जो, जो पैसा लगता है वो पूरा, पूरा पैसा अगर भगवान इसमें लगाया जाए तो पूरे दुनिया में कहीं भी गरीबी रह ही नहीं जाएगी। और ये केवल अमेरिका की बात है, केवल अमेरिका में जितना लगता है उतना, पूरे वर्ल्ड की गरीबी हटाने के लिए केवल अमेरिका में जितना कॉस्मेटिक यूज होता है उतना ही हो सक, ही पर्याप्त है। इस संसार में बहुत सारी ऐसी यूजलेस चीजें होती हैं। और शिव जी वाले केस में कोई पता नहीं है उसका जो एक्स्ट्रा डायमेंशनल साइंस है वो क्या है। जैसे अभी इन लोगों को पता चला कि तुलसी, अब आज पता चल गया तो ये लोग कह रहे हैं कि तुलसी भाई हाँ रखनी चाहिए, अब सही है। गोबर हाँ इज एंटीसेप्टिक होता है, हाँ हाँ ठीक है ठीक है। लेकिन जब तक नहीं पता रहता है तब तक कहते थे कि हल्दी नहीं खाना चाहिए, हल्दी से कैंसर होता है। कुछ दिन बाद जब इनको पता चला कि हल्दी से ही कैंसर, स्किन कैंसर रुकता है, तो इन्होंने एक अपॉलोजी लेटर डाल दिया। तो इसका मतलब ये है कि जो भी ये हमारे शास्त्रों में लिखा होता है ये एक बहुत ट्रांसेंडेंटल साइंस है। शिव जी के ऊपर दूध चढ़ाना, it's a transcendental science, how the offering goes to Lord Shiva and how the blessings come and how the it is an integral part of the technical arrangement of the creation. Hmm.
जैसे यज्ञ जो है, देवी देवता जो भोजन करते हैं उसे यज्ञ के थ्रू जाता है। तो अग्निदेव उसके जो भाव और यज्ञ का भाग है उसको लेके जाते हैं यज्ञ के थ्रू और ले जा करके उन देवी देवताओं को देते हैं। इसीलिए अग्निदेव को ट्रांसफर मैकेनिज्म में डाला गया है। तो ये कैसे, ये एक्स्ट्रा डायमेंशनल साइंस है, इसकी टेक्नोलॉजी बहुत वास्ट है, तो हर एक चीज को तो एक्सप्लेन नहीं कर सकते, लेकिन ये तो है कि इसकी टेक्नोलॉजी जब ये लोग समझते हैं तो हमको भी फेथ हो जाता है। तो this is an extra dimensional science we have to understand, and the loss is not too much, and, and even Lord Shiva is not saying that it, it has to be wasted. Another thing is there is enough losses which are going on in this world, like the cosmetic industry, and there is WWE, and there is so many things which is going on. Nobody wants to stop that. Nobody wants to, even Mr. Aamir Khan also will not sp- spend even one pie of it for the poor people. So he, he will just six, 600 crore he has earned, and he will not say anything. You getting my point, Mangal?
Yes sir.
और कोई चीज पूछना है तो पूछ सकते हैं।
No sir.
ठीक है, thank you. Okay, so we will close here. Hare Krishna. <coughs> Thank you so much.